आज की शाम मैं गोविंद के नाम करूं कि रवींद्र जी के नाम करूं, मैं समझता हूं दोनों के नाम अगर हो तो आज की शाम है। ये सौभाग्य है कि आज इस द्वारिका की धरती पे ये शायद ऐतिहासिक क्षण होगा, जैसा गोविंद जी ने स्वयं उल्लेख किया कि हमारा इतना अधिकार है रविंद्र जैन जी पे कि मैं अधिकार पूर्वक कुछ भी हट कर लेता हूँ और उस हट में मेरी बात ही मानी जाती है या अंतोदगत्वा मुझे भी आशीर्वाद मिलता है। तो निश्चित तौर से गोविंद जी बहुत सौभाग्यशाली हैं। हम सब की ढेर सारी बहुत बहुत शुभकामना सभी इस अवसर पर उपस्थित। मैं समझता हूँ कि जो हम लोगों के बड़े बुजुर्ग अगर किसी को आशीर्वाद देते हैं, चाहे वो गुरु हों, शिक्षक हों या कोई विद्वज्जन हो, तो यही कहते हैं कि आपके ऊपर सरस्वती की कृपा हो। अगर ये बड़े सौभाग्यशाली होते हैं जिनको ये आशीर्वाद किसी योग्य और विद्वज्जन से मिलता है, लेकिन वो कितना सौभाग्यशाली होगा जब आशीर्वाद से व्यक्ति की सरस्वती की कृपा हो तो उससे वो सौभाग्यशाली हो जाता है। और आज हम लोगों के बीच में साक्षात सरस्वती पुत्र रवींद्र जैन जी मौजूद हों तो फिर हम सब कितने सौभाग्यशाली हैं। हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से चमन में कोई दीदावर पैदा होता है। तो वो यकीनन मैं समझता हूँ आज हम सब का सौभाग्य है कि हमारे बीच में जो शख्सियत है आदरणीय रविंद्र जैन जी की, वो शायद इससे भी ऊंचाइयों पे उनका व्यक्तित्व है, विराट हिमालय की तरह से व्यक्तित्व है। क्योंकि जिन शब्दों का चयन करते हैं आप, ये केवल ईश्वर ने अगर अद्भुत किसी को दिया है तो मैं तो कई मेरा मुझे ये क्षण मिला है कि इसी तरह के, और मेरी इच्छा रहती है कि मैं इनके सानिध्य में बैठूं रविंद्र जैन जी के, लेकिन आप समझते हैं कि वो तो सरस्वती पुत्र हैं और हम लोग सार्वजनिक जीवन के एक छोटे से अकिंचन सेवक हैं, और सार्वजनिक जीवन के अकिंचन सेवक होने के नाते बहुआयामी विविधतापूर्ण उत्तरदायित्व का निर्वहन करना पड़ता है, और उसके नाते बहुत ही इच्छा रहते हुए भी नहीं अपने लक्ष्य की पूर्ति कर पाते। लेकिन आज मैं निश्चित तौर से धन्यवाद दूंगा श्री बी एल शर्मा जी को, क्योंकि कल मुझे दिल्ली 16 को आना था और 16 तारीख का कार्यक्रम था, हमारी पार्लियामेंट की एक स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग थी और 4 तारीख को स्पीकर के साथ एक डेलीगेशन में जिनेवा जाना है, उसकी ब्रीफिंग थी। तो जब इन्होंने कहा कि 17 को कार्यक्रम करना होगा, आपको रहना होगा, तो मैंने कहा अगर 16 को हो जाए तो बड़ी कृपा होगी शर्मा जी, 17 मेरे लिए मैं पहले से प्री ऑक्यूपाइड हूँ। तो जैसे गोविंद जी का हठ और अधिकार रवींद्र जी पे चलता है, ऐसे बी एल शर्मा जी का अधिकार और हठ जगदम्बिका पाल के ऊपर चलता है। और इन्होंने कहा कि नहीं, आपको तो 17 तारीख को रहना होगा। तो मैंने कहा जब आपका अधिकार और आपकी इच्छा है तो मेरे लिए आदेश है, और इसलिए मैं आज 17 तारीख को रुका। और अब मुझे लगता है कि वाकई अगर शायद आज मैं नहीं रुकता तो मैं जीवन के बहुत अच्छे क्षण को मिस करता, क्योंकि मुझे लगता है कि आज इस कार्यक्रम में मुझे पहले से जानकारी नहीं थी, यकीन कर लीजिए रविंद्र जैन जी आप रहेंगे, तो मुझे तो लगता है कि जैसे कोई आज मैं कुछ और मांगता तो शायद वो भी मिल जाता, अगर रविंद्र जैन जी मुझे मिल गए हैं तो मैं निश्चित तौर से उनका आभारी हूँ। और उन्होंने जिस तरीके से कहा कि शनि के लिए जिन शब्दों का प्रयोग किया पूजा के लिए, मैं कहता हूँ अगर आपके ऊपर कहीं भी शनि आपके ग्रह में है, अगर शनि सवार हैं, तो आपके बनते हुए काम बिगड़ जाते हैं। तो उन्होंने तो रविंद्र जैन जी ने खुद आपको आशीर्वाद दे दिया कि इस मोक्षा के अगर सीडी से आप इनके मंत्र को, यंत्र को, जो 23,000 हैं शनि यंत्रम, अगर इसका करेंगे तो निश्चित तौर से मोक्ष मिल जाए। तो इससे अच्छी शाम क्या होगी जीवन की। सबकी अभिलाषा ये होती है कि हम जीवन में अपने उत्तरदायित्व का निर्वहन करते हुए जब जीवन से मुक्ति मिले तो हमें मोक्ष मिले। ये सभी की अभिलाषा होती, सभी की कामना होती है, क्योंकि हम सब लोग कलयुग में अपने उत्तरदायित्व का निर्वहन कर रहे हैं। लेकिन मुझे लगता है कि ये एक और चीज़ आ गई, अन्यथा तो शनि देवता के लिए अगर थोड़ा भी आपको अवसर हो तो सबसे सस्ते सस्ती पूजा अगर किसी की है तो शनि देवता की है कि आप शनिवार को जाइए मंदिर में और सरसों का तेल उनके ऊपर चढ़ाइए तो शनि की साक्षात कृपा आपके ऊपर हो जाएगी। मैं तो यही कहूँगा। और अब आपको सीडी भी मिल गई, और जिस तरह से हम लोगों को रविंद्र जी की आवाज़ में शनि का भी भजन सुनने को मिल गया, और भी जो लोगों ने सीडी में गाया है सबका उल्लेख किया है।
तो यकीनन आज की शाम ये जो विमोचन हुआ है, ये सीडी केवल एक औपचारिक रूप से उस तरह का विमोचन नहीं है कि जिस तरह के तमाम कार्यक्रम होते हैं और तमाम सीडी के विमोचन होते हैं। कुछ सांस्कृतिक कार्यक्रमों के होते हैं, कुछ गीत के होते हैं, या तमाम उस तरह के सीडी के विमोचन होते हैं। लेकिन आज जो ये मोक्षा ऑडियो वीडियो प्रोडक्शन के द्वारा ये जो हमारी शक्ति या जो इस शनि के संबंध में सीडी की लॉन्चिंग हो रही है, ये आप सब बड़े सौभाग्यशाली हैं कि आप सब इस आज की शाम के साक्षी हैं और साक्षी हैं तो आप जाने अनजाने में कहीं ना कहीं किसी के ऊपर भी अगर कोई शनि होगा तो मैं समझता हूँ शनि का भी जो आपको कहीं कोई प्रभाव पड़ने वाला होगा वह भी ख़त्म हो जाएगा और आपकी ज़िंदगी में एक नया अध्याय जुड़ेगा, नया फ़लसफ़ा जुड़ेगा। मेरी ढेर सारी, बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं और इसी के साथ आज के समारोह के लिए, इतने अच्छे आयोजन के लिए हम सब गोविंद जी को, मुकेश जी को, सबको शुभकामनाएं देंगे कि जिस छोटी सी उम्र में जिस तरह से अपने पिता के चरणों में भावुक हो गए और उनको बहुत बड़ी कहीं ना कहीं प्रेरणा और शक्ति अपने पिता से भी, पूज्य पिता से मिली है, तो वो निसंदेह आज उन्होंने समाज के लिए एक इतना बड़ा योगदान दिया है इस सीडी के माध्यम से। अगर इस तरह का योगदान देने के लिए आपको रवींद्र जैन जी के ऊपर अपने अधिकार का प्रयोग करना हो, हठ का प्रयोग करना हो, तो हम सब लोग आपको बधाई देंगे कि इस तरह के अधिकार और हठ का प्रयोग करते रहिए। और आपने तो उनसे अपने गीत भी ले लिए, शनि देवता के भजन भी ले लिए और अपने से छोटे से कार्यक्रम में मुंबई से उनको बुला भी लिया, तो इससे बड़ी बात क्या होगी कि हमारे बीच में रविंद्र जैन जी आ गए। और आगे भी इस तरह का आपका जो प्रयास होगा, हम सब की शुभकामनाएं और हम सब लोगों के लायक कोई दूरदर्शन से या और इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री से अगर हम कुछ योगदान कर सकते हैं तो ये मेरे लिए सौभाग्य होगा कि गोविंद जी मैं आपके लिए कुछ करूं। इसी के साथ एक बार मैं विधिवत इस समारोह के उद्घाटन की घोषणा करता हूं। हम रवींद्र जी ने सीडी की लॉन्चिंग की है, ये हम सब के जीवन में फलदायक हो, कल्याणकारी हो और मंगलकारी हो। धन्यवाद।